हालो एवरीबडी वेलकम टो आर डिजिल प्लाटफॉर्म निम्बस लर्निंग पावर्ड बाई इंजिनर्स अकाडमी डियर स्टूडेंट्स आप सबका स्वागत है निम्बस लर्निंग के जोब अपडेट सेक्शन में जैसा कि आप मेरे पिछे स्क्रीन पे देख रहे हैं ज आज का जोब अपडेट होने वाला है उत्राखंड सबोडिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन की तरफ से देखते हैं UK SSSC में क्या वेकेंसी निकली हैं कौन ब्रांच अलिजिबल है एज लिमिंट कितना सेलरी मिलेगा सारे की सारी चीज़े हैं बन बाई वन यहाँ पे डिसकस बात करते हैं कौन-कौन सी ब्रांच अलिजिबल है कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है तो सबसे पहली जो पोस्ट है जूनियर इंजिनियर ट्रेनी सेविल इंजिनियरिंग में डिपार्टमेंट है आपका यूज वी अन लिमिटेड में इसमें अगर टोटल नंबर वेक वेकेंसी की बात की जाए तो यहां पर 25 वेकेंसी है आपका एडुकेशन कौलिफिकेशन डिप्लोमा होना चाहिए इन दे सेविल इंजिनियरी दूसरी पोस्ट लेते हैं दूसरी पोस्ट है जूनियर इंजिनियर ट्रेनी सिविल डिपार्टमेंट है पावर ट्रांसमिशन टोटल पोस्ट फाइफ है इसमें भी आपका डिपलोमा होना चाहिए इन दे सिविल इंजिनियरी थर्ड पोस्ट की बात करें तो जूनियर इंजिनियर नौट ट्रेनी इट्स जूनियर इंजिनियर पोस्ट इन डिपार्टमेंट ओफ रेनेवेबल एनरजी पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे टैन नौबर ओफ पोस्ट है यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है यहाँ पे आपका डिपलोमा होना चाहिए सिविल इलक्टरिकल यह मेकैनिकल में प्लस में दो साल का एक्स्पिरियंस यहाँ पे रिक्वायर रहेगा अगर फोर्थ की पात करें जूनियर इंजिनियर ट्रेनी इलक्टरिकल और जल विद्यूत डिपार्टमेंट के अंदर टोटल 15 वेकैंसी है इसके अंदर जिसका डिपलोमा मेकैनिकल इंजिनियर और इलक्टरिकल इंजिनियरिंग में है वो डेफिनियर इसके अंदर अप्लाई कर पाएगा फिर बात करते है junior engineer training mechanic for general विद्ध डिपार्टमेंट में, यहाँ पे भी डिप्लोमा अगर mechanical और electrical में है, 10 number of vacancies के लिए पर यहाँ पर apply कर पाएंगे, last है आपका junior engineer कौन से डिपार्टमेंट में, उत्राखंड environment production and pollution control के अंदर, total vacancies दोस्तों यहाँ पर 11 है, अगर आपका diploma है, civil engineering, chemical engineering, environment engineering, तो definitely आप इसके अंदर apply कर पाएंगे, अगर age limit की बात करें, तो सिरफ जो आपका pollution control board है, इसके अंदर minimum age 21 to 42 है, बाकी हर एक post में 18, 18 is the minimum age, 18 to 42 years का यहाँ पर age gap है आपके पास पे, और बाकी जो भी age relaxation है, as per the government guidelines, जो state के बच्चे हैं उतराखंड के, उनको definitely यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है, चलिए, यहाँ पर बात करते है salary की, बहुत अच्छा pay scale है, 44,900 से 44,900 से लेके 1,42,400, 142,400 रुपीज के level 7 pay matrix से आपको यहाँ पर salary दी जाएगी, जो कि आपको बहुत ही अच्छा खासा package बनने वाला है, चलिए, अगर application की fees की बात की जाए तो उतराखंड ने यहाँ पर, उतराखंड government ने कोई भी fees आपके लिए नहीं रखी है, जो कि आपको एक बहुत ही बैतरीन बात है, चाहे वो general है या कोई reserve category है, अगर selection process की बात की जाए, तो यहाँ पर आपसे 100 MCQ, 100 questions आएंगे, objective type questions आएंगे आपके, और 2 घंटे की duration आपको दी जाएगी, उन 2 घंटे में आपको अपना exam देना है, So, अब बात करते हैं important dates, क्या-क्या important dates यहाँ पर रहने वाली है, So, these are the dates and mark these dates on your calendar, भूल मत जाना, starting की अगर बात करूँ तो मैं 15 December को यह form शुरू होने वाला है, और last date की अगर बात करी जाए, तो January 28, 28, 2022, ठीक है, 22, 28 January 2022 को इसकी last date है, यहाँ पर tentative month भी दिया गया है, examination का, June 2022 इसका tentative month रखा गया है, So, दोस्तों, यह कुछ dates हैं जो आपको याद रखनी है, So, dear students, यह थी आज की update, आपको update कैसी लगी ज़रूर बताएगा, कोई suggestion है, कोई query है, तो comment section में लिखिए, So, चलिए, अगली वीडियो को केज़े इंतजार, तब तक के लिए, नमशकार.